हेलो दोसो हमारे चैनल पर आपका हार्डिक स्वागत है दोसो आज की हमारी वीडियो है कान में जमी सारी गंदगी को बिना दर्द के साफ करने का सबसे आसान घरेलू नुस्खा दोसो हमारे श्रीर में ऐसे कई अंग है जिने साफ करने में हम लोगों को बहु ज़्यादा परेशानी होती हैं जैसे की कानों से गंदगी नाभी से गंदगी और आखों से कीचड ऐसी कई जगा है जहां पर हम लोगों को उनकी सफाई करने में बहु ज़्यादा दिक्कत होती हम रोज नहाते हैं महीने में एक बार बाल भी जरूर कटवाते हैं हफते में एक बार नाखुन भी काट लेते हैं लेकिन अक्सर हम कानों को साफ करना भूल ही जाते हैं या फिर ये कहें कि आपको कान साफ करने का सही तरीका नहीं पता तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आ नहीं होते तो हमें कहां से सुनेगा दोस्तों कानों की समय समय पर सफाई बेहत जरूरी है ऐसा नहीं करने पर कानों में खुजली जलन या फिर इंफेक्शन होने का खत्रा बना रहता है कानों की मैल साफ नहीं करने से बहरेपन तक का खत्रा बन जाता है कुछ लोग कान की सफ कानों में ना डालें दोस्तों इस वीडियो में जो हम आपको नुस्के बताएंगे आप उनका प्रियोग करके अपने कानों को आसानी से साफ कर सकते हैं दोस्तों क्योंकि कान हमारे श्रीर का एक पेहत सम्वेधन शील अंग है इसके साथ कुछ भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि आपको लेने के देने पड़ जाएं दोस्तों कान में मैल जमा होना या खोट हो जाना एक समान्य बाद है इसे इयर वेक्स के नाम से भी जाना जाता है ये सच है कि कई घरेलू उपायों से साब्धानी बर्तते हुए खोट को साफ किया जा सकता है लेकिन इस काम को एहतियात के साथ ही करना जुरूरी है अगर खोट बहुत कड़ी होकर जम गई हो तो बहतर है कि इसे निकलवाने आप डॉक्टर के पास ही जाए क्योंकि आप अगर घर पर करेंगे तो आपको रिस्क होगा कान को लेकर किसी भी तरह का जोखिम उठाना बारी पढ़ सकता है कान की खो होते हैं हाला कि Ear Wax कानों की शुरुक्षा के लिए होते हैं लेकिन जब ये बहुत जारा जमा हो जाता है तो सुनाई देना कम हो जाता है कई बार इसकी वज़ा से कानदर्द और इनफेक्शन का खत्रा भी हो जाता है ये Ear Drum को भी Block कर देता है इयर फोन जैसे उपकरणों का इस्तेमाल करने और बार बार इयर बढ़ का इस्तेमाल करने से कानों में खोंट अंदर की और जमा हो जाता है इससे कई तरह किसमस्य हो सकती हैं दोस्तों अब आपको बताते हैं कानों में जमी मैल को साफ करने के चमतकारी घृलू उपायों के बारे में जिनका उपयोग करके आपको बहुत ही रहत मिलेगी और आपके कान बिलकुल साफ हो जाएंगे दोस्तों वो नुस्के हैं पहला नुस्का तेल के प्रियोग से कान में मुझूद गंदगी अगर बहुत सूप गई है तो सफाई से पहले तेल ढाल कर इसे फुला लेना चाहिए पुला हुआ वैक्स असानी से बहा निकल जाता है जबकि सूखा वैक्स कानों के दिवारों पर चिपक जाता है इसके लिए गुनगुने तेल को कान में डाल कर थोड़े देर इंतजार करें फिर तेल को बहर पलट दें इसके बाद बर्ट्स की साहता से कान की दिवारों पर चिपकी मैल को भी साफ कर ले। इसके लिए आप सरसो का तेल, मुंफली का तेल या फिर जैदून के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक और गरम पानी से गरम पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर एक मिश्रन त्यार कर ले। इस मिश्रन को इयर बर्ट्स पर लगाकर कान में गुमाले। इससे आपका कान पूरी तरह से साफ हो जाएगा। गरम पानी के प्रियोग से दोस्तों पानी को हलका गुनगुना होने त गरम पानी कान से निकाल लें ये कान की मैल साफ करने का एक बहद आसान तरीका है अद्रक और नीम्बू के रस से अद्रक के रस में नीम्बू का रस मिला लें अब इस मिश्रन को इयर बर्ड्स पे लगा कर कान में घुमाएं ऐसा करने से आपके कानों का पी-च लेवल बना र तेल भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है पर सरसो के तेल की गुणुवत्ता उच होनी चाहिए यानि कि उसमें कोई मिलावट नहीं होनी चाहिए तेल के इस्तेमाल से खोट धीली पढ़ जाती है और आसानी से बहा निकल जाती हैं दोस्तो ऐसा करते हुए आप इन बातों का भी ध्यान रखे कई लोग ऐसे होते हैं कि कान में कुछ भी डाल लेते हैं जैसे कि हेर पिन माचिस की तिली सेफटी पिन ये उनके लिए खरनाख हो सकता है तो दोस्तों जब भी आप कान साफ करें तो आप माचिस की तिली सेफटी पिन या हेर पिन का प्रियोग ना करें दोस सुहागे को पीस कर कान में डालकर उपर से नीम्बू के रस की बून डालने से मुवाद निकलना बंध हो जाता है इसके लिए आप दूसरा प्रियोग भी कर सकते हैं शुद सरसो या तिल के तेल में लहसुन की कलियों को पका कर एक या दो बून सुबह शाम कान में डालने से आपको फायदा होगा आपके कान से अगर मुवाद बह रहा है तो वो इससे ठीक हो जाएगा अब आपको बताते हैं बहरेपन का इलाज दोसों बहरेपन में आप दशमूल अकरोट और कड़वी बदाम के तेल की बून्दे कान में डालें इससे आपका बहरापन धीरे धीर ठीक हो जाएगा बहरेपन के लिए ही आप एक और परियोग भी कर सकते हैं आप आकड़े के पके हुए पीले पत्तों को साफ करके उस पर सरसों का तेल लगा कर गरम करके उसका रस निकाल कर दो से तीन बून्द हर रोज सुबे शाम कान में डालने से बहरेपन में आपको फ काने में पीस कर उसका रस दो तीन बून्दिन में दो बार कान में डालने से आपका बहरेपन खतम हो जाएगा दोस्तों अब आपको बताते हैं यदि आपके कान में दर्द है तो आप क्या करें आपको करना है अद्रक का रस कान में डालें इस से क्या होगा कान के दर्द बह तो सारा लाब मिलेगा यदि आपके कान में आवाज आती है तो क्या करें लहसुन और हल्दी को एक रस करके कान में डालने पर आपको लाब मिलेगा कान बंद होने पर भी आप ये प्रियोग कर सकते हैं उसमें भी ये बहुत ही लाबकारी है अब आपको बताते हैं कि कान में अगर कीडा चला गया है तो आप क्या करें दोस्तों दीपक के नीचे का जमा हुआ तेल अथवा शहद या फिर अरंडी का तेल या प्याज का रस इन में से किसी एक चीज को कान में डाल सकते हैं अगर आप डालेंगे तो आपके जो कान में कीडा चला गया है वो बहा निकल जाएगा दोस्तों यदि आपके कान में नॉर्मल सा दर्द है तो आप क्या करें सरसो ये तिल के तेल में तुलसी के पत्ते डाल कर धीमी आज पर रख दे पत्ते जल जाने पर उतार कर छान ले इस तेल की दो से चार बुंदे कान में डालने से सभी परकार के कान के दर्द में आपको लाब मिलेगा तो दोस्तों ये थे कुछ नुस्खे जिन का प्रियोग करके आप अपने कान की मैल निकाल सकते हैं दर्द दूर कर सकते हैं या फिर कान में कीड़ा चल गया है वो निकाल सकते हैं या फिर नॉर्मल सागरदर्ध है कान में तो उसको भी ठीक कर सकते हैं तो दोस्तो ये थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेर जरूर कीजिए और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकोन दिया गया है उसे भी प्रेस कर दे ताकि आपको हमारी आने वली सबी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्तो